Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
ये शनिवार की दोपहर अजमेर के लिए अजमेर से एक बुरी खबर भी आई थी, जहां कोरोना पॉजिटिव जो मरीज़ थे उनकी मृत्यु हो गई है, उनकी मौत हो गई है। लेकिन इसी बीच एक राहत की खबर भी आई है और वो राहत की खबर शनिवार देर शाम जो अजमेर के जेएलएन हॉस्पिटल से मेडिकल बुलेटिन जारी होता है उसके अंदर दिया गया है। उसमें इस बात की जानकारी दी गई है कि अजमेर के अंदर जो कोरोना के मरीज इस वक्त भर्ती थे उनमें से टोटल जो लगभग मरीज हैं वो सैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं। जो कोरोना पॉजिटिव मरीज आए थे अब उनकी रिपोर्ट कोरोना नेगेटिव हो चुकी है। अजमेर के अंदर भर्ती जो सैंतीस मरीज हैं वो ठीक हो चुके हैं और इसमें से जो सबसे पहले आज जो आंकड़ा आया है उसमें बताया गया है कि 15 मरीज आज ठीक हो चुके हैं और कुल जो अजमेर के अंदर कोरोना पॉजिटिव के मरीज हैं वो सैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं। ये जो तमाम मरीज हैं इनको चौदह दिनों के लिए क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया है, जहां इनको चौदह दिन तक रहना होगा, वहां से ये आ, कहीं भी नहीं जा सकते हैं। इसके साथ ही एक मई तक अजमेर के जेएलएन अस्पताल में एक सौ छप्पन मरीजों के जांच सैंपल लिए गए थे। उसमें से जो रिपोर्ट आई है उसमें से पिचासी लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है और चार की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके साथ ही अजमेर के जेएलएन अस्पताल के अंदर जो वार्ड है उस वार्ड के अंदर दो सौ दस मरीजों को भर्ती किया गया है और इन दो सौ दस मरीजों में से जांच के सैंपल उनके ले लिए गए हैं। जांच के जो सैंपल हैं वो प्रोसेस के अंदर है, उनके नतीजे जो हैं वो भी आना बाकी हैं। लेकिन अजमेर के जवाहरलाल नेहरू अस्पताल के अंदर पिछले तीन दिन के अंदर आ, क्योंकि उससे पहले का जो आंकड़ा है वो लगातार कोरोना पॉजिटिव के मरीजों की संख्या तेज़ी से बढ़ती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन पिछले तीन दिन से अजमेर के जेएलएन अस्पताल से ये खबर आ रही है लगातार कि अजमेर के जो चिकित्सक हैं वो कोरोना पॉजिटिव मरीजों मरीज जो हैं उनका इलाज और उनकी रिकवरी बहुत तेज़ी से हो रही है। यानी कि जिस संख्या के साथ में पहले कोरोना पॉजिटिव के मामले आ रहे थे सामने, लेकिन अब अजमेर के जो चिकित्सक हैं जेएलएन अस्पताल के, अब उन्होंने कोरोना पॉजिटिव मरीजों को ठीक करना भी शुरू कर दिया है। और ये राहत की खबर है कि आज जो कोरोना पॉजिटिव के अजमेर जेएलएन अस्पताल में भर्ती मरीज हैं उनमें से पंद्रह मरीज ठीक हो चुके हैं, उनको चौदह दिन के लिए क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया और ये सबसे बड़ी राहत की खबर भी है। इसी के साथ में दो मरीजों की सूचना भी आ रही है, तो फिर दो बजे बाद की ये जानकारी है जिसमें दो कोरोना पॉजिटिव के मामले भी बताए जा रहे हैं, जिसमें माशाअल्लाह गेस्ट हाउस जो दरगाह बाजार इलाके के अंदर स्थित है, यहाँ पर दो जायरीन रुके हुए थे, जिसमें ये दोनों के दोनों पुरुष हैं, जिनकी जिसमें से एक की उम्र जो है वो अड़तालीस साल है और एक की उम्र सत्तर साल है। तो ये दोनों जायरीन हैं और इन दोनों जायरीनों की जो जांच मतलब नमूने जो लिए गए थे वो नमूने सैंपल्स कोरोना पॉजिटिव के आए हैं और अस्पताल के अंदर इनका इस, इलाज चल रहा है। साथ में मेडिकल बुलेटिन के अंदर इस, इस बात की भी जानकारी दी गई है कि जो तमाम जिन लोगों के सैंपल्स इस वक्त लिए गए हैं कोरोना के, वो तमाम लोगों के आ, जो स्वास्थ्य है वो पूरी तरीके से स्थिर है, उनमें किसी प्रकार का एक भी ऐसा मरीज नहीं है जिसकी जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो या फिर वेंटिलेटर पर ले जाने की स्थिति हो। तमाम मरीजों की स्थिति बिल्कुल स्थिर है, उनमें किसी प्रकार के लक्षण बहुत तेज नहीं है। सबसे अच्छी राहत की बात यही है कि अजमेर के जेएलएन अस्पताल से लगातार जो कोरोना पॉजिटिव के मरीज हैं वो बहुत तेज़ी के साथ में अब ठीक हो रहे हैं।